सर, नीतीश कुमार ने एक बड़ा बयान दिया है कि जो इंडिया गठबंधन के संयोजक की जो चर्चा हो रही है, उनके पद की कोई इच्छा नहीं है, कोई भी संयोजक नहीं बनेंगे और कोई और संयोजक बनेगा। इस बयान का अर्थ क्या समझा जाए?
नहीं, इसका कोई बड़ा अर्थ लगाने की आवश्यकता नहीं है। वो हमेशा स्पष्ट रूप से राजनीतिक मसले पर बोलते रहे हैं और उन्होंने जो अभियान चलाया कि देश से भारतीय जनता पार्टी को मुक्त कर देना है और माननीय प्रधानमंत्री जी जो वादा किए, जितने भी तरह के वादा किए देश के लोगों के साथ, चाहे युवाओं के साथ नौकरी देने का सवाल हो, 15 लाख की राशि सभी के खाता में भेजने का हो, महंगाई रोकने का हो, बेरोजगारी दूर करने का हो, इस सभी मुद्दे पर वो विफल रहे हैं। और अब तक के जितने भी देश के अंदर में प्रधानमंत्री हुए उसमें सबसे नाकाम प्रधानमंत्री के तौर पर हम लोग आंकते हैं। और उन्होंने हमेशा से लोकतंत्र को और संविधान के साथ छेड़छाड़ करने का काम किया। हर मुद्दे पर उनका जितने भी फैसले हुए हैं सभी गरीब विरोधी फैसले हैं, दलित विरोधी फैसले हैं। अति पिछड़ा का नाम वो लेते हैं लेकिन वो अति पिछड़ा के लिए कभी उन्होंने कोई काम नहीं किया है। ये तमाम मुद्दे हैं। और माननीय मुख्यमंत्री जी इस इंडिया जो गठबंधन बना है उसके वो सबसे बड़े जो है पैरोकार रहे हैं और इसके लिए जो अभियान उन्होंने चलाया पूरे देश के अंदर में जितने विपक्षी दल हैं सभी को एक जगह एकत्र करने का उनको श्रेय जाता है। और इसलिए हम लोग इस बात में कभी भी भरोसा नहीं करते हैं कि कोई संयोजक या देश के प्रधानमंत्री बनने का उनका कोई ख्वाहिश है। हाँ, उनका जो देश के लोगों के लिए उनका समर्पण है, इस लिहाज से उन्होंने जो अभियान चलाया उसमें उनको सफलता मिला है। और आगे भी हम लोग यह मानते हैं कि जिस दिन चुनाव होगा 2024 में, उस चुनाव में हम लोग के पक्ष में फैसला होगा, इंडिया गठबंधन जीतेगा। और उसके बाद जैसे अभी सब लोग बैठ करके और एक मत से काम कर रहे हैं, आगे भी यह तय होगा कि कौन देश का नेतृत्व करेंगे।
तो नीतीश कुमार की भूमिका आप लोग क्या चाहते हैं इंडिया गठबंधन में, आगे क्या भूमिका हो?
हम लोग कुछ भी भूमिका नहीं चाह रहे हैं, जो भूमिका है वह स्पष्ट है। भूमिका उनका कोई ना ज़्यादा कर सकता है ना कोई कम कर सकता है। भूमिका उनका स्पष्ट है, उनका ही योगदान है और उनके ही नेतृत्व से आज सभी लोग एक प्लेटफॉर्म पर आए हैं। आगे जो तय होगा सब लोग मिल कर के करेंगे, अकेले कोई कुछ नहीं कर सकता है। भारतीय जनता पार्टी को अगर हम लोग पीछे देखना चाहते हैं और देश से मुक्ति चाहते हैं उनसे, तो हम सभी लोगों को एकजुट होकर के काम करने की आवश्यकता है और इस दिशा में हम लोग बड़ी सफलता से चल रहे हैं। आगे भी हम लोग को सफलता मिलेगा।
नीतीश कुमार पीएम मटेरियल है?
हम लोग इतना जानते हैं कि जो उनका योगदान है देश के लिए, बिहार के लिए, और उनमें जो योग्यता है वह किसी भी अभी तक जितने प्रधानमंत्री हुए उनमें किसी से भी कम उनका योग्यता नहीं है। और इस नाते हम पूरे भरोसे से, विश्वास से कह सकते हैं, यह नहीं कि हम लोग जनता दल यू में हैं, बिहार सरकार के मंत्री हैं, इसलिए नहीं, हम लोग जितना जानते हैं उस आधार पर कह सकते हैं कि वह इस के सबसे योग्य उम्मीदवार हो सकते हैं। लेकिन उनकी व्यक्तिगत रूप से जो हम लोग जितना जानते हैं वो इनके इसके पक्षधर नहीं कि हमको प्रधानमंत्री बनना है। लेकिन एक बात जान लीजिए कि जब देश की आज़ादी के लिए बहुत महापुरुषों ने योगदान दिया और जब देश आज़ाद हुआ तो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी प्रधानमंत्री बने। इसका अर्थ यह नहीं है कि आज भी महात्मा गांधी जी को, राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी को लोग पूजते हैं, उनकी भूमिका कभी कम नहीं हुई। इसलिए इस अभियान में माननीय मुख्यमंत्री जी की भूमिका को कोई कम नहीं कर सकता।